बिखार से बिजेपी के हट्टे ही गुंडा राज और जंगल राज सुरू वहां की जंता बहुत परिशान है आज एक बाइक सवार इंसान ने एक लोगों की गोली मार कर हत्या कर दी अभी तक कोई रिपोर्ट नहीं बना हलाकि नौ लोग घाल हो चुके हैं और आज ही बिजेपी ने नितीश कुमार से स्तीफा मांगा है देखें ये रिपोर्ट खबर है बिहार के बेगुसराय से जहां बाइक सवार बदमाशों ने खूनी तांडव कर लोगों को हैरान किया इस तरीगे के वार्दात देखकर विपक्ष अब नितीश कुमार पर हमलावर हो गई है बिजेपी ने इस घटना को लेकर सीयम नितीश का स्तीफा मांगा है केंद्रिय मंत्री अच्विनी चौबे ने कहा कि सत्ता के लालच में नितीश कुमार के राज्य को जंगल राज में तबदील कर दिया गया है और आगे पता नहीं क्या क्या करेंगे हलाकि जन्ता को जवाब चाहिए कि वो ऐसा क्यों कर रहे है वही इससे पहले गिरीराज सिंग ने कहा कि विहार का दुरभाग्य है कि नितीश कुमार को मुख्य मंत्री बना कर कुर्शी पर बने रहने के लिए और जंगल राज को जन्ता का राज बताना पड़ रहा है केंडरे मंत्री अश्वीनी चौबे ने कहा कि राजे में लोग खास कर महिलाएं डरी हुई है सत्ता के लालच मिन नितीश कुमार राजी को जंगल राज में तबदील करने पर लगे हैं जन्ता को जवाब चाहिए बेगुसराय में इतनी बड़ी घटना हुई है सीम को स्तीफा दे देना चाहिए बेगुसराय में कल अलग अलग जगहों पर बाइक सवार हमलावरों की अंधादून गोलिबारी में एक व्यक्ति की मौत हो गई जबकि 9 से 10 लोगों घायल हो गए केंद्रिय मंत्री अश्वनी चौबे ने कहा कि आप किसी राजी के सीम है ये कैसे भूल सकते है और जब आप अपनी ही जन्ता की सेवा नहीं कर सकते उनकी सुरक्षा नहीं कर सकते तो आपको अपने पदजस्तिफा देना चाहिए क्योंकि आपके राज में महिनाएं डरी हुई है और गुंडा राज फिर से वापस आ रहा है फिलाल के लिए बस इतना ही बने रही है हमारे साथ आपके अपने चानल एक शेया डियूज इंडिया पे फॉल लेटिस टो प्रेट थांक्यू